तो कैसे हो मेरे भारतियों? आजम एक इंग्लिश वोर्ड रिस्ट्रेइन की बारे में जानेंगे हिंदी में रिस्ट्रेइन, R-E-S-T-R-A-I-N-E-D, रिस्ट्रेइन R-E-S-T-R-A-I-N-E-D, रिस्ट्रेइन देखो, रिस्ट्रेइन का मितलब होता है कि रोकना, खुद को कंट्रोल करना और फिर कंट्रोल में रखना और फिर दबा के रखना इन जगा आप रिस्ट्रेंड का यूज कर सकते हो जैसे अगर आपको मैं एक एक एक्जामपल दूँ मान लो आपको बहुत घुसा अरह है पर आप वह दिखा नहीं चाहते हो तो आप क्या कर रहे हो, आप अपने आपको कंट्रोल कर रहे हो कि वह घुसा किसी को ना दिखे, उसको दबा रहे हो आप तो इस चीज को आप रिस्ट्रेंड कह सकते हो एक एक्जाम्पल देख लेते हैं, जिससे आपको और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा Sam restrained himself, though his fingers were too sick Sam ने अपने आपको रोकने का कुशिश करा फिर भी उसके जो उंगलिया है, वो ट्विच कर रहे थे I hope आपको पूरा वीडियो अच्छे समझ में आया होगा And Paul Dixnergy के तरफ से आपको एक चोटा सा टीप है आपका English को और भी बहतर बनाने के लिए जो कि हैं, आप बुक्स परना शुरू कर दो आज इसे ही, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में टॉफ 5 बुक्स दी हुए है जो कि आपको English learn करने में और समझने में बहुत help करेगा तो जाके, लिंक से जाके purchase करो, delivery low book का And परना start करतो जैको ऐसे बहुत लोग हैं, जिनका English tremendously improve हुआ है After reading books and अगर आप English learning gang में से हो, तो आप हमारे जो Facebook group है, उसमें join हो सकते हो, link description में है And इस group में ऐसे चीज़े share होती है, जो कि self growth related है, जो कि आपको help करेंगे, कुछ अच्छा achieve करने में आपके life में अगर पसंद आया तो like कीजे, subscribe कीजे